में चल रही दो टीमों के बीच मैच मैच करा देने वाला है मिडिल सेक्स और सुसेक्स के बीच में। दोनों टीमों की अगर परफॉर्मेंस देखोगे तो मिडिल सेक्स ने अभी तक एक भी मैच जीता नहीं है, सातों सातों मैच हारे हैं और वही सुसेक्स की बात करें तो केवल एकमात्र मैच विन करा है दोस्तों। दोनों की रैंक देख सकते हो अपने ग्रुप में दोस्तों, इनकी नवे रैंक चल रही है और इनकी बात करें तो इनकी आठवीं रैंक चल रही है। वेन्यू की बात करें लॉर्ड्स लंदन में मैच खेला जाने वाला है, बैटिंग फ्रेंडली ट्रैक रहती है, पेसर्स को यहाँ पर मदद मिलता है, सनी वेदर रहने वाला है एक का औसत स्कोर रहता है दोस्तों यहाँ पर सत्तर विकेट टोटल गिरे हैं पिछले पाँच में से, जिसमें से अड़तालीस पेसर्स ने और स्पिनरों ने बाईस विकेट निकाले हैं। इसके अलावा दोस्तों आगे बढ़े अपन तो यहाँ पर वेन्यू पे देखोगे चेजिंग टीम ने पाँच मैच विन कर रखे हैं और वही दोस्तों पहले बैटिंग करने वाली टीम ने छः मैचेस विन कर रखे हैं। मिडिल सेक्स का इस वेन्यू पे रिकॉर्ड देखोगे तो पैंसठ में से तेईस मैच विन करें और सुसेक्स ने तेरह में से नौ मैच विन करे दोस्तों। होम ग्राउंड जो रहने वाला है मिडिल सेक्स का रहने वाला है, तो थोड़ा सा इनका आप एडवांटेज देख के चल सकते हो। सबसे रिसेंट मैच यहाँ पर खेला गया था दोस्तों सुसेक्स और मिडिल सेक्स के बीच में, जिसमें आप देखोगे कि सामने वाली टीम चेस करने वाली टीम ऑल आउट हो गई थी और टोटल सोलह विकेट इस वेन्यू पे गिरे थे दोस्तों। पेसर्स ने निकाले थे नौ विकेट, स्पिनरों को मिले थे छह विकेट। सेकेंड इनिंग में स्पिनरों ने थोड़ा सा इफेक्टिव अच्छी परफॉर्मेंस दी थी। बाकी दोस्तों पेसर्स के लिए जनरली ज़्यादा अच्छी वेन्यू रहती है। एकमात्र मैच ये ऐसा है जो कि दोस्तों इस साल खेला गया इस वेन्यू पे। इसके पहले जो मैचेस खेले गए थे वो हंड्रेड के खेले गए थे, उनकी आप यहाँ पर परफॉर्मेंस देख सकते हो। पेसर्स और स्पिनरों को रोल देख सकते हो कि कैसे क्या विकेट यहाँ पर गिरे हैं। जनरली दोस्तों स्पिनरों को भी हंड्रेड के टूर्नामेंट में अच्छी खासी मदद देखने को यहाँ पर मिली थी। इसके अलावा दोस्तों आप यहाँ पर देखोगे मिडिल सेक्स के प्लेयरों की परफॉर्मेंस इस वेन्यू पे क्या रहती है, तो स्टेफन एस्केनिजी ने बाईस मैचों में आठ सौ तेरह रन बनाए हैं। जॉन सिम्पसन की बात करें तो छियालीस मैचों में इक्कीस के औसत से स्कोरिंग कर रखी है। मैक्स होल्डन का इक्कीस का औसत है। जॉय क्रैकनेल का नौ मैच में एक सौ अड़सठ रन है। टॉम हेम ने दोस्तों यहाँ पर काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दे रखी है, इनकी परफॉर्मेंस देखोगे तो काफ़ी अच्छी रही है इस वेन्यू पे। चौबीस मैचों में चवालीस विकेट है, जरूर ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट पिक इस मैच में ये रहने वाले हैं दोस्तों। इसके अलावा ब्लैक कलेन नौ मैचों में दस विकेट है। ल्यूक होलमैन की इतनी अच्छी परफॉर्मेंस इस वेन्यू पे नहीं रही है। सुसेक्स की तरफ से प्लेयरों की परफॉर्मेंस अगर आप देखोगे इस वेन्यू पे दोस्तों तो रवि बोपारा का पच्चीस का औसत रहा, स्टीवन फिन तिरयालीस विकेट निकाले और टाइमल मिल्स ने छह मैच में मात्र दस विकेट निकाल चुके हैं। सो इनकी तरफ से सुसेक्स की तरफ से ये प्लेयर्सों की परफॉर्मेंस इस वेन्यू पे रही है। हेड टू हेड में सुसेक्स काफ़ी ज़्यादा आगे निकल चुकी है दोस्तों मिडिल सेक्स के कंपैरिजन में, और पिछले पांच मैचेस में सुसेक्स ने चार मैच विन करे हुए, मिडिल सेक्स ने केवल एकमात्र मैच विन करा है। इसके अलावा सबसे रिसेंट जो हेड टू हेड मैच खेला गया था उसकी परफॉर्मेंस की बात करें दो हज़ार बाईस में ये मैच खेला गया दोस्तों, जिसमें डीएलएस मेथड के अकॉर्डिंगली सुसेक्स ने मैच को विन करा था। परफॉर्मेंस जॉय क्रैकनल रहे थे, तो इनका आपको ध्यान रखना है। लास्ट टेस्ट में दोस्तों जीरो पे आउट हुए हैं तो इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। स्टेफन एस्केनेजी ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर है और लास्ट टेस्ट में ये भी जीरो पे आउट हो रहा है। तो एक टीम आपको जरूर ट्राई करना है जिसमें आपकी टीम में captain vice captain Joy Cracknell और स्टेफन एस्केनाजी होनी चाहिए और इनके फेवर में आप टीम लेके चल सकते हो। इसके अलावा दोस्तों रॉबी और रोडेंट जोन्स ने दो विकेट निकाल रखे हैं। बोपारा के अच्छे रिकॉर्ड है हेड टू हेड में। इसके अलावा हैरिसन वार्ड्स ने जो कि अब स्क्वाड में नहीं है, इनके भी बाईस विकेट रहे और टाइमल मिल्स ने भी दो विकेट निकाले दोस्तों।
हेड टू हेड में अगर आप परफॉर्मेंस देखोगे तो दोस्तों मिडिल सेक्स की तरफ से बावन के औसत से खेलते हैं स्टेफन एस्कनाजी, तो इनका इनका नाम आपको जरूर ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं। और सुसेक्स की तरफ दोस्तों टाइमल मिल्स, ये दो प्लेयर ऐसे रहेंगे जो कि हेड टू हेड में अच्छी परफॉर्मेंस देते हैं और इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। अपन देख लेते हैं अभी तक दोस्तों मिडिल सेक्स के जितने मैचेस हुए उनकी परफॉर्मेंस, तो यहाँ पर इन्होंने सात मैचेस खेले जिसमें से एक भी मैच इन्होंने विन नहीं करा। किस टीम के अगेंस्ट कितना स्कोर कर रखा है वो भी यहाँ पर मेंशन कर रखा है, तो आप यहाँ पर इनके वो स्टेट्स भी देख सकते हो। प्लेइंग इलेवन की बात करूँ तो प्लेइंग इलेवन भी यहाँ पर मैंने डाल रखी है। प्लेइंग इलेवन में आप देख सकते हो कि इनके अभी तक की सीरीज की परफॉर्मेंस क्या रही है वो भी यहाँ पर मेंशन आपको दिख जाएगी दोस्तों। जॉय क्रेकनेल और स्टेफन एस्कानेजी दोनों के दोनों लास्ट टेस्ट में जीरो पर आउट हुए, इन पे आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। इसके अलावा लास्ट टेस्ट में मैक्स होल्डन के 53 रन के योगदान रहा है। लियो कोलमैन ने दो विकेट निकाला है। रियान हिगिंस विकेटलेस गए थे लेकिन 43 रन बना के गए थे। यहाँ पर जेडी कैरीज दोस्तों, इनका परसेंट सिलेक्शन काफ़ी कम है लेकिन इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। चार ओवर कंप्लीट करे थे, दो विकेट भी निकाले थे और रन भी थोड़े बहुत बना सकते हैं। जैक डेविस पे आप ज़्यादा ध्यान मत दीजिएगा क्योंकि विकेट कीपिंग भी नहीं कर रहे हैं और बैटिंग काफ़ी ज़्यादा नीचे है। मार्टिन एंडरसन काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक इस मैच में हो सकते हैं। लास्ट मैच में केवल दो ओवर की गेंदबाजी करी थी लेकिन ये अच्छे बॉलर है दोस्तों। टॉम है, एक विकेट मिला था इनको और ब्लैक कलन को भी एक विकेट मिला था। तो पिछले मैच की परफॉर्मेंस यहाँ पर है। इसके अलावा जितने मैचेस की परफॉर्मेंस इन्होंने दी है सब कुछ यहाँ पर मेंशन आपको दिख जाएगा। बेंच में ये चार प्लेयर बैठे हुए हैं। इसके अलावा दोस्तों अपन देख लेते हैं स्मॉल लीग और कौन कौन से प्लेयर ऐसे हैं जो कि कॉमन रहेंगे, सेफ रहेंगे और स्मॉल लीग में आप लेके चल सकते हो। तो यहाँ पर दोस्तों highly percent of selected players आपको देखने को मिलेंगे कि इन प्लेयरों को कितना ज़्यादा परसेंट सिलेक्शन है। इसमें दोस्तों लास्ट में दो प्लेयर जीरो पर आउट हुए, विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है, ग्रैंड लीग में इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। और रियान हिगिंस दोस्तों ग्रैंड लीग में अच्छे जीएलपी के, इनको आप जरूर ट्राई करना, बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। बॉलिंग में देखो, यहाँ पर देखोगे दोस्तों रिस्की प्लेयर्स, डिफरेंशियल प्लेयर्स या फिर ग्रैंड लीग वाले प्लेयर, तो ब्लैक कलर का परसेंट सिलेक्शन काफ़ी कम है लेकिन ग्रैंड लीग में बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। जेडी कैरिस केवल अट्ठारह परसेंट लोगों ने लिया है लेकिन ग्रैंड लीग में काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। और जैक डेविस इतने अच्छे पिक नहीं है तो आप इनको ईजिली ड्रॉप कर सकते हो। बाकी सब कुछ यहाँ पर मेंशन आपको दिख जाएगा। स्मॉल लीग में आप क्या क्या कर सकते हो, ग्रैंड लीग कौन कौन से डिफरेंशियल प्लेयर्स है, उन किन पे आप रिस्क ले सकते हो, ये भी मैं आपको बता थोड़ा सा बता देता हूँ। मैक्स होल्डर लास्ट में फिफ्टी प्लस स्कोर करके आ रहा है, मैक्सिमम लोगों की टीम में है, रिस्क ले सकते हो, इनकी जगह आप दूसरे प्लेयर को ट्राई कर सकते हो। यहाँ पर हालांकि ज़्यादा चॉइसेस नहीं है बट ये दो प्लेयर ऐसे हैं जिन पर आप ज़रूर ट्राई करिएगा। ये ग्रैंड लीग में काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक है क्योंकि इनका पर्सनल सिलेक्शन काफ़ी कम है और ये अगर चलेंगे तो जीएल में आपको बहुत अच्छे पॉइंट दिला सकते हैं। और ये प्लेयर ऐसे हैं मैक्सिमम टाइम चलने वाले, लेकिन लोगों ने इनको कम ले रखा है। इसके अलावा दोस्तों स्क्वाड डिटेल आप देख सकते हो। सीरीज स्टार्ट होने के पहले का इनका रिसेंट फॉर्म क्या चल रहा है, मतलब इस सीरीज के पहले जो सीरीज खेल के आ रहे हैं उनकी रिसेंटली रिकॉर्ड रख रखे हैं। सबसे रिसेंट बाईस था, चौवालीस था, इकसठ था, इस तरीके से मेंशन कर रखा है। और टी ट्वेंटी ओवरऑल में क्या इनके रिकॉर्ड रहते हैं वो भी यहाँ पर मेंशन कर रखा है। तो वीडियो को पॉज करके आप इनके स्टेट्स देख सकते हो देख सकते हो। ये थोड़ा अपडेटेड नहीं है, सीरीज स्टार्ट होने के पहले के इनके स्टेट्स हैं, ठीक है। इसके अलावा सुसेक्स की तरफ से देखें तो सेकंड मैच इन्होंने विन करा था, इसके बाद के रिसेंट के चारों मैचेस ये हार के आ रहे हैं दोस्तों। पहला मैच भी ये हारे थे।
इनकी तरफ से अगर आप देखोगे प्लेइंग इलेवन क्या रहेगी तो दोस्तों टॉम क्लर्क ओपन कर रहे हैं टॉम हाइंस के साथ, दोनों के दोनों ओपनर इतना कुछ खास अभी तक कर नहीं पा रहे हैं। टॉम क्लर्क लास्ट में जीरो पे आउट है, इन पर आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। टॉम एल्सॉफ दो पचास लगा चुके हैं, इंपॉर्टेंट पिक है। रवि बोपारा सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पिक है, दोनों टीमों में से देखा जाए बैटिंग बॉलिंग दोनों कर रहे हैं और पूरे चार ओवर प्लस बैटिंग में भी अच्छा कॉन्ट्रीब्यूशन आ रहा है, तो कैप्टन के लिए भी सेफ ऑप्शन रहेंगे स्मॉल लीग में। शादाब खान दोस्तों स्पिनर है, इस वेन्यू पे थोड़ी कम मदद मिल सकती है इनको, लेकिन फिर भी विकेट टेकर बॉलर है और बैटिंग में भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, तो इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। माइकल बर्जेस ने अभी तक अच्छा परफॉर्मेंस दिया है, लेकिन परसेंट सिलेक्शन केवल सत्रह परसेंट है, तो ये अपने लिए आज के मैच में डिफरेंशियल प्लेयर की कैटेगरी में रहने वाले हैं। इसके अलावा जेम्स कॉलन है, ये थोड़े बहुत बॉलिंग कर लेते हैं और कुछ बैटिंग भी ठीक ठाक इनकी रहती है। मैकेंद्रियो है जो कि ओपन प्लस डेथ में आपको बॉलिंग करते हुए दिखेंगे, टाइमल मिल्स के साथ ओपन प्लस डेथ में बॉलिंग करेंगे। टाइमल मिल्स काफ़ी अच्छे फॉर्म में है, इन्होंने अभी तक एक भी मैच ऐसा नहीं किया जिसमें विकेट नहीं निकाले हो और हर मैच में कम से कम दो विकेट इनको मिला ही मिला है। यहाँ पर इनकी बात करें, इन्होंने अभी तक एक भी विकेट नहीं निकाला है, सो ये रिप्लेस हो सकते हैं। और एच क्रॉम्बे दोस्तों लास्ट टेस्ट में बाईस रन पड़े थे इनको और केवल एक ओवर की गेंदबाजी करी थी, लेकिन दोस्तों इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, तो ग्रैंड लीग में आप इनको जरूर ट्राई कर सकते हो। बेंच में देखोगे तो ये प्लेयर्स इनकी तरफ से बैठे हुए हैं दोस्तों और इस मैच में हो सकता है बॉलिंग में चेंजेस होते हुए आपको दिख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अपन यहाँ पर देखें कौन कौन से प्लेयर जो कॉमन रहेंगे, सेफ रहेंगे और स्मॉल लीग में लेके चल सकते हो। तो टॉम एल्सो विकेट कीपिंग में सेफ ऑप्शन है, रवि बोपारा मस्ट पिक है। यहाँ पर आपको बता दूं शादाब खान पे आप चाहो ग्रैंड लीग में थोड़ी रिस्क लेना तो ले सकते हो, अदरवाइज दोस्तों ये काफ़ी अच्छे प्लेयर है, इन पर रिस्क लेना बिल्कुल नहीं बनती है। बट ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो अट्ठासी परसेंट लोगों ने लिया है, कैप्टन में काफ़ी ज़्यादा लोग बनाने वाले हैं, तो ग्रैंड लीग में रिस्क ले सकते हो। टाइमल मिल्स का फॉर्म जबरदस्त है तो इन पर रिस्क लेने का नहीं बोलूँगा। और मैकेंद्र दोस्तों पैंतालीस परसेंट कम ही लोगों ने लिया है, तो इनको भी आप स्मॉल लीग ग्रैंड लीग में लेके चल सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर बर्जेस को जरूर ट्राई कर लेना, फॉर्म अच्छा चल रहा है, टॉप ऑर्डर कॉलेप्स होगा तो बैटिंग भी कर जाएंगे। जे कॉल्स तो कुछ ओवर की गेंदबाजी कर रहे हैं, प्लस थोड़ी बहुत बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं अगर टॉप ऑर्डर कॉलेप्स होता है तो। तो इन दोनों प्लेयरों का परसेप्शन काफ़ी कम है, ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर सकते हो। ये ऐसे प्लेयर है जो कि डिफरेंशियल रहते हैं, रिस्की तो है ही, लेकिन ग्रैंड लीग में इंपॉर्टेंट पिक हो सकते हैं अपने लिए साबित। टॉम क्लर्क बहुत ही अच्छे पिक है दोस्तों, ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना। केवल तेरह परसेंट लोगों ने लिया है, लास्ट में जीरो पे आउट हुए हैं और आज के मैच में ओपन भी कर रहे हैं दोस्तों, ओपन भी करने आ रहे हैं, तो ये भी इनके पास एडवांटेज। तो ग्रैंड लीग में मस्ट पिक मेरे हिसाब से रहेंगे आज के मैच में। टॉम हाइंस को जरूर ट्राई कर सकते हो। एच क्रॉम्बेल बहुत ही शानदार पिक है, ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना, केवल बारह परसेंट लोगों ने लिया है और इनको आप इजीली ड्रॉप कर सकते हो, चाहो तो एक आध टीम में ट्राई कर सकते हो, अदरवाइज इतने अच्छे पिक नहीं है। चलो फटाफट यहाँ पर आप देख लो दोस्तों कि कौन कौन से प्लेयर के क्या रिकॉर्ड रहे हैं रिसेंटली और ओवरऑल टी ट्वेंटी करियर में। तो यहाँ पर मैं फिलहाल इस चीज़ को थोड़ा सा जल्दी निकाल रहा हूँ, आपको अगर देखना हो तो आप इसको वीडियो को पॉज करके इनके स्टेट्स देख सकते हो यहाँ पर से। तो कुबेर ऐप अगर आपने अभी तक डाउनलोड नहीं करी तो बहुत कुछ मिस कर रहे हो, क्योंकि यहाँ पर आपको एंट्री फी भी कम देखने को मिलती है। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर आप डिओ मोड खेल सकते हो। डिओ मोड एक ऐसा मोड है जिसमें आपको पांच प्लेयर दिए रहते हैं, जिनमें से आपको किसी एक प्लेयर को चूज करना रहता है और एक प्लेयर आपको ओपोनेंट रहता है।
मैं इसमें इस तरीके से ज्वाइन करता हूँ कि सबसे पहले जो सबसे बेस्ट मुझे लगता है उसको मैं पहले से अपनी टीम में ले लेता हूँ और बाकी दोस्तों चार प्लेयरों में से ओपोनेंट चूज़ करता है, तो यहाँ पर मेरे विनिंग चांसेस ऐसे ही बढ़ जाते हैं। तो इस तरीके से आप यहाँ पर लीग ज्वाइन करके अच्छा खासा विन कर सकते हो। जैसे नीचे वाले सेट में देखोगे रवि बोपारा, टाइमल मिल्स, दोनों तगड़े फॉर्म में, इन दो में से किसी एक के साथ मैं जा सकता हूँ। इसके अलावा यहाँ पर देखोगे स्टेफन एस्किनाजी अच्छे प्लेयर हैं, पीटर मलान अच्छे हैं, मैक्स होल्डन अच्छे हैं और टॉम एल्सोप अच्छे हैं। तो आप जिनके साथ जाना चाहो जा सकते हो और इसमें काफ़ी अच्छा विन कर सकते हो। इस ऐप की जो लिंक है वो मैंने नीचे नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रखी है, तो आप वहाँ से इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हो और इस ऐप को ज़रूर ट्राई करना। अगर आप स्मॉल लीग में हार रहे हो तो एक बार इस ऐप को ज़रूर ट्राई करना, हो सकता है ये ऐप आपके लिए लाइफ चेंजिंग हो सके और इसमें दोस्तों आपकी विनिंग काफ़ी ज़्यादा बढ़ सकती है। चलिए फटाफट स्मॉल लीग की टीम देख लेते हैं किस तरीके से आप स्मॉल लीग यहाँ पर टीम क्रिएट कर सकते हो, डिफरेंशियल प्लेयर्स का भी यूज़ कर सकते हो। साथ ही साथ दोस्तों ऐसी टीम बता रहा हूँ जो कि आप अदर प्लेटफॉर्म पे लगा सकते हो। तो यहाँ पर टॉम एल्सोप है, जॉय क्रैकनल है। यहाँ पर अगर देखोगे फिलहाल मैं अपनी टीम में टॉम एल्सोप के साथ जा रहा हूँ। बैटिंग सेक्शन में स्टेफन एस्कनाजी रहेंगे, यहाँ पर पीटर मलान मेरी टीम में रहने वाले हैं और बाकी दोस्तों ये सारे प्लेयर थोड़े से रिस्की है, तो मैं सेफर साइड मैक्स होल्डन के साथ जा रहा हूँ। यहाँ पर आगे बढ़ते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में ये दो तीन कुछ इंपॉर्टेंट मस्ट पिक रहेंगे जिनके साथ अपन बिल्कुल जाएंगे। एक रियान हिगिंस हो गए और जेडी कैर्स भी तो, तो थोड़े अच्छे प्लेयरों में आते हैं। तो इनके आप चाहो तो जेडी कैर्स की जगह पे ल्यूक होलमैन ले सकते हो या फिर मार्टिन एंडरसन को भी ट्राई कर सकते हो। बॉलिंग सेक्शन में दोस्तों टाइमल मिल्स मस्ट रहने वाले हैं, यहाँ पर टॉम हेल्म इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। बाकी प्लेयर थोड़े से रिस्की है, ब्लैक कलर इंपॉर्टेंट है तो यहाँ पर इनके साथ गए। एक लास्ट चॉइस मेरे पास बच रही है ल्यूक होलमैन या फिर दोस्तों मार्टिन एंडरसन या फिर दोस्तों जेडी कैर्स डिफरेंशियल रहेंगे। तो यहाँ पर फिलहाल मैं ल्यूक होलमैन के साथ जा रहा हूँ जो कि थोड़े से सेफर साइड भी रहने वाले हैं। तो स्मॉल लीग का टीम प्रीव्यू तो ये रहने वाला है। फाइनल जो ग्रैंड लीग की मेरी टीम रहने वाली है वो मैं आपको दूंगा टेलीग्राम चैनल पे और तीन ग्रैंड लीग की टीम आपको मिलेगी टेलीग्राम चैनल पे। तो टेलीग्राम पे अगर आप नहीं जुड़े हुए तो ज़रूर ज्वाइन कर लेना, लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। अभी दोस्तों जो ग्रैंड लीग की टीम दे रहा हूँ पिछले तीन चार मैच से काफ़ी अच्छी जा रही है और विनिंग भी अच्छी चल रही है। इसके अलावा दोस्तों जो इंडिया वाला मैच है उसमें भी अपनी रैंक अभी के हिसाब से देखोगे तो सेकेंड रैंक पर चल रही है, जो मैंने आपको टीम नंबर फोर्टीन शेयर करी थी। तो ग्रैंड लीग टीमों के लिए जरूर जुड़ जाना टेलीग्राम चैनल पे, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा इस तरीके के वीडियो के लिए आप यूट्यूब चैनल को जरूर फॉलो कर लेना। साथ ही साथ दोस्तों बेल आइकन जरूर प्रेस करना ताकि वीडियो अपलोड हो तो आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाया करे।